चतुर हैं क्या नयचक्र के संचार में जो चतुर हैं प्रतिबोध हैं, भव चक्र के संहार में जो प्रति समय सन्नद्ध हैं। निज आत्मा की साधना में निरत तन मन नगन है, भव्य जन के शरण जिनके चरण उनको नमन है। कर कर नमन निज भाव को, जिन जिन गुरु जिन वचन को, निज भाव निर्मल करन को, जिन वर कथित नयचक्र को। निज बुद्धि बल अनुसार प्रस्तुत कर रहा हूँ विज्ञ जन, ध्यान रखना चाहिए यदि हो कहीं कुछ स्खलन। ध्यान रखना चाहिए यदि हो कहीं कुछ स्खलन। आप में से बहुत से लोगों ने सुना तो होगा, पर कंठस्थ तो शायद ही किसी को हो, और आजकल तो इसकी ज़रूरत ही महसूस नहीं होती है। ये तो हमारा भाग्य है जो वर्षों से इसके पठन पाठन में जुड़े हुए हैं। अब मैं आपको अभी इसके मंगलाचरण की कुछ खास विशेषताएं बताता हूँ। पहले छंद में जो दृष्टि का विषयभूत भगवान आत्मा है उसे याद किया गया है, क्योंकि नयचक्र पढ़ने का उद्देश्य ही यही है कि नयों के द्वारा आत्मा का स्वरूप समझा जाए, फिर नए विकल्पों को भी तोड़कर पक्षातिक्रांत होकर जो एक शुद्ध ज्ञायक भाव है उसकी दृष्टि हो, उसका ज्ञान हो, उसमें लीनता हो। एक शुद्ध विकार वर्जित अचल परम पदार्थ, किसकी बात है ये? अपने स्वरूप की, अपने स्वभाव की, जो एक ज्ञायक भाव स्वरूप है, निर्मल है, नित्य है, निज परम अर्थ है। जैसा कि अभी संजीव बता रहे थे कि आत्मा देखा तो उससे उत्कृष्ट कोई दुनिया में दिखा नहीं है। भला जो देखन में चला भला न मिलिया कोई। कहाँ से आ गई?
वहां से आ गई, प्रकट हो गई। <laughs> चलो ठीक है। तो इस तरह से पहले छंद में उस मंगलाचरण की बात है, मंगल में ज्ञायक भगवान की बात है। हाँ, तो ध्यान दीजिए, दूसरे छंद में और भी होंगी ना बेटा? नहीं, इतने ही है। हाँ बोलो सबको लेके आओ उधर, एक दो साथियों को और ले जाओ, वो पीछे बैठे हो नौजवान कोई। तो जो दृष्टि का विषय, ध्यान दीजिए, इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि जिसके दरसवा जानने का नाम दर्शन ज्ञान है। सम्यक दर्शन क्या है? भगवान आत्मा के दर्शन का नाम सम्यक दर्शन है। भगवान आत्मा को अन्य सभी पदार्थों से भिन्न जानने का नाम सम्यक ज्ञान है। निज को निज, पर को परजान। और आत्मा में ही लीन जो परिणति है, विशुद्ध वीतराग भाव स्वरूप, उसका नाम सम्यक चारित्र है। यानी सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र रूप जो मुक्ति मार्ग है, वो जिसके अवलंबन से कहो, आश्रय से कहो, जैसे देखने से कहो, प्रकट होता है, ऐसा मैं भगवान आत्मा हूँ। हमारे पंडित राजेंद्र कुमार जी जबलपुर के हैं, आप सबने बहुत सुना होगा उनको। वो एक बहुत बढ़िया पंक्ति बोलते हैं, जब एक रतन अनमोल है तो रत्नाकर कैसा होगा। हाँ, तो मैं रतन नहीं हूँ, मैं क्या हूँ? रत्नाकर हूँ। सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र रतन है और भगवान आत्मा कैसा है? रत्नाकर है। पहले छंद में रत्नाकर को याद किया है, दूसरे छंद में उसमें से प्रति समय जिनके रतन प्रकट होते रहते हैं, <coughs> अनंत ज्ञान दर्शन सुख वीर्य जिनके प्रकट होते हैं, ऐसे अरहंत परमात्मा को, सिद्ध परमात्मा को, निज आत्मा को जान कर, पहचान कर, जम कर, देखो, जान कर, पहचान कर, जम कर अभी जो बन गए परमात्मा, कहाँ बन गए? पर्याय में भी वे सभी, वे हमारे साध्य हैं, आराध्य हैं, आराधना के सार हैं। ऐसे परमात्मा को, जिनेंद्र भगवान को नमस्कार किया है, जो भव जलधि के पार हो चुके हैं। यानी पहले मैं निश्चय भगवान आत्मा को नमस्कार किया, निश्चय परमात्मा, निश्चय से मैं। दूसरे में व्यवहार में जो अरहंत परमेष्ठी हैं उन्हें नमस्कार किया। फिर देव के बाद में गुरु, फिर शास्त्र, भव चक्र से जो भव्य जन को सदा पार उतारती। भव्यों को भव चक्र माने ये संसार चक्र से पार उतारती है। और जो जगजालमय एकांत को जो रही सदा नकारती। जैसे कि भाई साहब वो स्यादवाद और अनेकांत का स्वरूप पढ़ा रहे हैं, तो मिथ्या एकांत का निषेध करती है, सम्यक एकांत और सम्यक अनेकांत का प्रतिपादन करती है। आप लोगों ने, बहुत कम लोगों ने सुना होगा कि एकांत और अनेकांत में भी मिथ्यापना और सम्यकपना होता है। यद्यपि वो मेरा अभी का प्रकृत विषय नहीं है, मैं ज़्यादा उसको लंबाऊंगा नहीं। कल बताया था मैंने, अनिराकृत प्रतिपक्षों वाली परिभाषा बताई थी। <coughs> प्रतिपक्ष का यानी दूसरे जो धर्म हैं, दूसरे धर्म माने ये नहीं जो दुनिया में चलते हैं, नित्य है, अनित्य है, एक है, अनेक है, तत् है, अतत है, अस्ति है, नास्ति है, ऐसे जो अनंत धर्मों में एक धर्म को ही सर्वथा माने और अन्य धर्म का सर्वथा निषेध करे उसे मिथ्या एकांत कहते हैं। और अपेक्षा समझे बिना दोनों धर्मों को लगाए उसे मिथ्या अनेकांत कहते हैं। ये, ये, ये किसकी चर्चा कम होती। अनेकांत भी मिथ्या होता है। देखो ऐसा होता है मिथ्या। मिथ्या अनेकांत का उदाहरण बताऊं, एक सही घटना है। जबलपुर में जब हम पढ़ते थे स्कूल में, तो हमारी दुकान पे भी ये किताबें बिका करती थी, ये अपने पाठ्य पुस्तकें वगैरह। तो एक बार एक लड़का आया और वो बोला, सेठ जी आठवीं की गणित की किताब दो। हमारे पिताजी का बड़ा मजाकिया स्वभाव था, बीरबल जैसा, और बहुत हाजिर जवाब भी थे वो। तो उन्होंने कहा, बेटा आठवीं की तो नहीं है, एक पांचवीं की ले जाओ और एक तीसरी की ले जाओ। <laughs> अभी भी मेरे कानों में उनके सुर गूंजते हैं। <laughs> एक पांचवी की ले जाओ, एक तीसरी की ले जाओ। तो मैं पूछता हूं कि जब पांच और तीन आठ तो होते ही है ना, ये तो अपन सब मानते ही है ना, तो दो किताबें ले लें, एक पांचवी की एक तीसरी की, तो आठवीं की क्यों नहीं हो सकती? तो उन दोनों को मिला के आठवीं की बनाने की जो चेष्टा है उसका नाम है मिथ्या अनेकांत। क्या है? मिथ्या अनेकांत। दो मिथ्या एकांतों को मिलाना। जैसे उन्होंने कहा आत्मा सर्वथा नित्य है, वेदांत ने बोला। बौद्धों ने बोला आत्मा सर्वथा क्षणिक है। हम कहे दो ही सच्चे।
अपना तो स्यादवाद है, तो हमने स्यादवाद से दोनों मिथ्या एकांतों को सही मान लिया कि मिथ्या क्या सर्वथा नित्य भी है और सर्वथा अनित्य भी है। ये स्यादवाद का मिथ्या प्रयोग है, इसलिए इसका नाम मिथ्या अनेकांत है। तो सम्यक अनेकांत क्या होगा कि वो मिथ्यापना निकाल दिया जाए, वो सर्वथा नित्य के बजाय अपेक्षा, द्रव्य की अपेक्षा नित्य है और पर्याय की अपेक्षा अनित्य है, तो अपेक्षा लगा दी। तो स्यादवाद रूप, ऐसा लिखा है अमृत चंद्राचार्य ने, स्यादवाद रूपी अमृत के द्वारा ए, एकांत के विष को दूर किया जाए तो वहां मिथ्या के सर्वथा के बजाय कथनचित हो गया। शब्द प्रयोग में फर्क समझ लेना, सर्वथा नित्य भी है और सर्वथा अनित्य भी है, इसका नाम क्या है? मिथ्या अनेकांत। और स्यादवाद का उसमें समझ लो मंत्र फूंक दिया तो कथनचित नित्य और कथनचित अनित्य हो गया, तो सर्वथा के बदले कथनचित लग गया तो क्या हो गया? सम्यक अनेकांत। ऐसा है भैया। तो जे निज तत्व को पाकर भविक जिसकी उतारें आरती, वाह, अपने चैतन्य स्वभाव का अनुभव करके भव्य जीव जिसकी आरती उतारते हैं। इतना तो आप समझते होंगे, आरती का मतलब तो समझने लगे होंगे। भिन्न भिन्न कहूँ आरती अल्प सुगुण विस्तार, देव शास्त्र गुरु रतन शुभ तीन रतन करतार। ध्यानत राय जी के जमाने भिन्न भिन्न कहूँ यानी तीनों के गुणों का अलग अलग वर्णन करता हूँ। और उनने चार चार लाइनों में, चार लाइनों में देव का, चार लाइनों में शास्त्र का, चार लाइनों में गुरु का। काय में आता है ये? बोलो भूरे भैया, काय में है? देव शास्त्र गुरु दयानत राय जी की पूजा जो है उसकी जयमाला में है। भिन्न भिन्न कहूँ आरती, पंचमेरु की आरती, फिर कहा है पढ़े सुने के करे हैं। पंचमेरु की आरती पढ़े सुने जो कोय, है कि नहीं? और वो क्या है, सोलह कारण में भी ऐसे ही है। कहूँ आर दस लक्षण बंदों सदा, और कहूँ आरती भारती हम पर हो सहाय, यानी गुणगान करने को आरती करना कहते हैं। इतने वर्षों से पढ़त चले आ रहे हैं, लेकिन कभी ख्याल भी नहीं आया कि यार आरती शब्द का ये अर्थ होता है। अपन ने तो वो दिया ले लो और ऐसे ऐसे करने लगे तो आरती करने लगे हो गए हैं। अब वो किन्हीं परिस्थितियों में एक प्रतीक के रूप में समझ लो वो पद्धति अपनाई गई होगी, लेकिन शब्द का अर्थ तो ये है, हैं, जिसकी उतारें आरती यानी जिसका गुणानुवाद करें, ऐसी नए चक्रमय नित्य उपलब्ध नित्य बोधक ये जिनवाणी है। तो किन किन को नमस्कार हुआ? पहले छंद में ज्ञायक भाव को, भगवान आत्मा को, दूसरे छंद में उसके अवलंबन से प्रकट होने वाले अरहंत परमात्मा को, तीसरे छंद में उनकी दिव्य ध्वनि जो नए नए स्वरूप है, हैं, स्यादवाद मई तेरी वाणी शुभ नए के झरने झरते हैं, तो जिनवाणी को। चौथे छंद में गुरु को। कैसे हैं गुरु? नय चक्र के संचार में जो चतुर हैं प्रतिबोध हैं, भव चक्र के संहार में जो प्रति समय सन्नद्ध हैं। नए चक्र चलाने में कुशल हैं, चाहे जहां चाहे जैसा नए नहीं लगा देवे। जो हमारे मोह को नष्ट करने वाला हो, जिससे हमारा मिथ्या एकांत नष्ट होवे, मिथ्या अनेकांत नष्ट होवे, जिसमें से हमें शुद्ध नय का विषयभूत भगवान आत्मा उपलब्ध होवे। समझ में आया? जो वीतरागता और भेद विज्ञान का पोषक होवे, ऐसा नयों का प्रयोग, जिस पर जितना वजन दिया, कहाँ कितना वजन देना। देह और आत्मा एक हैं, ये व्यवहार नय का कथन है। अभी अपना चलेगा ये, समझ में आया? व्यवहार नय से कहते हैं देह और आत्मा एक हैं, नहीं है तो कि जिस शरीर अलग है और आत्मा अलग है, तो हम आत्मा रखे आए देवलाली में और शरीर आ जाए इधर, ये तो संभव नहीं ना। ये तो जब आयु पूरी होगी तभी दूसरे शरीर में जाएगा, हैं? तो ये वाले पे कितना वजन देना, और देह में रहते हुए भी भगवान आत्मा देह से भिन्न है, इस पे कितना वजन देना। तो नए चक्र के संचार में जो चतुर हैं प्रतिबुद्ध हैं, ठीक है। फिर भव चक्र के संहार में, वाह, संहार माने उसे नष्ट करने में, दिन निरंतर संवर निद्रा होती रहती है, तो उनका जो <coughs> संसार है कटता रहता है, प्रति समय उसी में लीन है। आत्मा की साधना में जिनका निरत तन मन नगन है, हैं, तन से भी नगन और मन से भी नगन। देखो राग द्वेष हैं वो मन के आवरण, मन माने यहाँ आत्मा से लेना, तो वो मन के आवरण हैं, और ये आवरण तो कपड़ा तो शरीर का आवरण है ही, लेकिन मन में से राग द्वेष जिसके टूट गए, हट गए, तो अब तन पे वस्त्र रखने का क्या काम। तन से मोह नहीं रहा, राग भी किंचित भी शेष नहीं रहा, तो अब उस पर वस्त्र रखने का परिग्रह का बोझा क्यों रखें।
वो अपना निर्ग्रंथों का मार्ग वाला भजन है कि नहीं? पहला छंद क्या है उसका? यही बात बताता है। शुद्धात्मा में ही जब लीन होने को किसी का मन मचलता है। मन मचल जाता है, जैसे बच्चे मचल जाते खिलौने के लिए, ऐसे मन दूसरे काम में लगे ही नहीं। अब तो जब कब वो घड़ी आए जब मैं ये परिग्रह का बोझा उतार करके वन जंगल में जाकर एक चैतन्य का ध्यान करूं। शुद्धात्मा में ही जब लीन होने को किसी का मन मचलता है। तीन कषायों का तब राग परिणति से सहज ही टलता है। सहज टलता है, ढूंढ ढूंढ के नहीं निकालना पड़ता। कपड़ा धोना पड़ता यार यहाँ का मैल छूट गया तो जरा थोड़ी साबुन लगा के और रगड़ो उसको, पजामे के पैरों में ज़्यादा लग जाता है, जेब में ज़्यादा लग जाता है, तो ढूंढ ढूंढ के उसको रगड़ के निकालना पड़ता है। लेकिन जहाँ चैतन्य में लीनता हुई तो तीन कषायों का जो मल है वो अपन सहज ही टलता है। और जिसके तीन चौकड़ी कषाएं नहीं रहती हैं उसकी दशा कैसी होती है? वस्त्र का धागा, वस्त्र का धागा नहीं फिर उसने तन पर धारा है। वस्त्र का धागा, वस्त्र का धागा नहीं फिर उसने तन पर धारा है। दिगंबर वेश न्यारा है। निर्ग्रंथों का मार्ग हमको प्राणों से भी प्यार। मैं तो इस पे ध्यान दिलाना चाहता हूं। तीन कषायों का अभाव जब हुआ तो वस्त्र का धागा भी नहीं रखा, क्यों? वो नुकसान कर रहा था, उतना सा वजन नहीं उठा सकते। आप लोगों ने सुना होगा ना वो आपकी अदालत में <laughs> एक लंगोटी लगा लो तो क्या नुकसान है, सुना था ना कि नहीं? बहुत से लोगों ने सुना होगा आपकी अदालत में है। जब आप तो तपस्वी हो, आप तो ऐसे हो, आप तो वैसे हो, आपको तो दुनिया से कोई मतलब नहीं है, तो एक लंगोटी ने क्या बिगाड़ा आपका? अरे भैया ये तो ऐसा है जो स्वाध्याय करके मर्म जानता है वो ही समझ सकता है इस बात को कि वो कितनी दुखदायक होती। चाहे लंगोटी की दुख भाल है, है कि नहीं? बोलो, एक लंगोटी की चाह मात्र भी अनंत संसार का कारण बन जाती है अगर वो भूमिका में वो विरक्ति हो जाए तो। खैर, फिर बाद में पांचवें छंद में प्रतिज्ञा की, कर कर नमन निज भाव को, जिन जिन गुरु जिन वचन को। देखो पूरे चार छंदों की विषय वस्तु को दो लाइन में लिख दिया। निज भाव पहले छंद की बात, जिन दूसरे छंद की बात, जिन गुरु तीसरे छंद की बात, जिन वचन चौथे छंद की बात। यह है लेखन कला। चाहे जैसी तुकबंदी लगाने का नाम लेखन नहीं है भैया। एक व्यवस्थित विचार, व्यवस्थित समझ लो तत्व ज्ञान, और उसे थोड़े में बहुत कहने की चतुराई है। दो लाइन में पूरे चार छंदों की विषय वस्तु को रिपीट किया। निज भाव निर्मल करण को, कल मैं आपको नए रहस्य का बताऊंगा, मंगलाचरण, आज इसका बताता हूं। निज भाव निर्मल करण को, जिनवर कथित नयचक्र को, नयचक्र को नमस्कार करता हूं। फिर अपनी बुद्धि के अनुसार इसे प्रस्तुत कर रहा हूं। यदि इसमें कोई <coughs> समझ लीजिए स्खलन होवे तो आप हमें इसकी ओर ध्यान दिलावें, इस भावना से ये प्रारंभ किया है। आप लोगों को शायद याद होगा, कल मैंने निश्चय और व्यवहार की एक परिभाषा बताई थी। यह है जो ग्रंथ है उसमें है पेज नंबर कौन सा है उसमें और उसमें बदल गए। इसमें तेईस पेज से प्रारंभ है, उसमें अड़तीस से था। भेद और उपचार, बोलो है किसी को ध्यान में? भेद और उपचार, अभेद वस्तु में भेद, तेईस चौबीस पेज निकालना। अभेद वस्तु में भेद करे और दो वस्तुओं में संबंध बताए, ऐसा व्यवहार नय का काम है। इतना इतना तो कम से कम याद रखना। जब जब हम ये निश्चय नय और व्यवहार नय ऐसे शब्द सुनते हैं तो आप सोचो हमारे दिमाग में क्या इमेज बनती, क्या चित्र बनता है। बहुत सोचने लगे अदालत लगी है जिसमें बीच में जज बैठे हैं, एक तरफ एक वकील खड़ा है उसका नाम निश्चय नय है, एक तरफ दूसरा वकील खड़ा है और दोनों लड़ रहे हैं, अपनी अपनी धाराएं जज साहब को सुना रहे हैं और फैसला करवा रहे हैं। यानी दो अलग-अलग पार्टी हैं, दो अलग-अलग व्यक्ति हैं, ऐसा हमारे दिमाग में एक चित्र बनता है।
थोड़ा भी अगर आप विचार करें और इस इस ग्रंथ का जो है, जो इसमें वर्णन है, उसका स्वाध्याय करें तो कम से कम इमेज तो सही बने। इमेज, चित्र हमारे दिमाग में सही बनना चाहिए कि भैया ये हमारे ज्ञान में ही पदार्थ को जानने की दो पद्धतियां हैं। अब भाई साहब ने तो सवेरे लड्डू को कितनी पद्धतियों से बताया था, बेसन का लड्डू, ये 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 एक ऐसा सत्य है जो कभी नहीं बदलेगा। फिर वो पप्पू का लड्डू हो जाएगा तो वो पाँच रुपए का हो जाएगा। और मैं तो वहाँ बैठे बैठे बोल रहा था, अगर किसी की शादी में से आया हो गिफ्ट में बायने में से तो ब्याह का लड्डू हो जाएगा। हैं? अरे किसी के यहाँ बाल बच्चा हुआ हो, गुड़ के लड्डू आए हो, तो समझ में आए ना, तो उसका यानी <coughs> संयोग अनंत हैं तो व्यवहार नय के अनंत भेद खड़े हो जाएंगे। समझ में आया? लेकिन कैसे हुए, किसी उपलक्ष्य में आया हो, नानी ने भेजा हो तो नानी का लड्डू कहलाएगा, हैं? लेकिन बेसन का लड्डू है ये ये सत्य कभी बदलने वाला नहीं, और बाकी सब बदल सकते। तो इस तरह से निश्चय ने वो हमारे ज्ञान की एक कला है जो पदार्थ को उसके वास्तविक स्वरूप में देखती है, जानती है। बाहर नहीं है निश्चय व्यवहार, क्रिया में भी निश्चय व्यवहार नहीं होता। अपन लोग बहुत बहुत समझ लो स्थूल भ्रम में पड़े हुए हैं कि कोई पूजा पाठ करे तो ऐसा लगता है ये व्यवहार वाले हैं, और किसी ने स्वाध्याय किया तो ये निश्चय वाले। स्वाध्याय करने वाले निश्चय वाले, और दान देने वाले, प्रतिमा पालन करने वाले, पूजा पाठ करने वाले ये व्यवहार वाले। ये कितना स्थूल मिथ्यात्व है वास्तव में, ऐसा मानना। समझ में आया? अरे पूजा पाठ करने वाले भी आत्मानुभवी हों तो वे निश्चय वाले भी हैं और व्यवहार वाले भी हैं। और पूजा पाठ तो एक बाह्य की क्रिया है, शुभ भाव है। अब एक दो दिन में हम आपको यही बताएंगे कि क्रिया में नए नहीं होते, नए ज्ञान में होते। कौन से ज्ञान में? भले शास्त्रीय भाषा में उसको श्रुत ज्ञान बोलते हैं, लेकिन ज्ञान में एक लचक कि जो एक अंश को मुख्य करती है और दूसरे अंश को, जब बेसन का लड्डू बोला तो पप्पू का लड्डू गौण हो गया, और जब पप्पू का लड्डू बोला तो बेसन का लड्डू गौण हो गया, लेकिन वो मिट नहीं गया। समझ में आया ना? है ये जब मैं नयचक्र पढ़ाता हूँ और भाई साहब ऐसा विषय ले लेते हैं तो मेरे बड़े काम में आता है, मुझे बहुत सपोर्ट मिलता है। जितना मैं नहीं कह पाता हूँ, जितना कहना चाहिए, और समझ लो चालीस पीरियड में पढ़ा था, उसके बदले में वो मेरा काम बहुत निपटा देते है कि नहीं है?
अभी देखिए आप, <coughs> आज एक और परिभाषा की चर्चा करते हैं। मैं तो भूल ही गया अपने को कितने बजे तक लेना, चार बजे तक। चलो, आत्माश्रितो निश्चय नय पराश्रितो व्यवहार नय। ये 25 पेज पे ये परिभाषा लिखी है, ये मैं आज आपको पढ़ाता हूं। क्या? आत्माश्रितो निश्चय नय पराश्रितो व्यवहार नय। क्या मतलब है इसका? देखो एक मार्मिक बात समझ लो भैया। वैसे तो आत्मा शब्द का प्रयोग जो समविरूढ़ रूढ़ हो गया, वो अपना जो चैतन्य ज्ञान आनंद स्वभाव है, ज्ञायक भाव है, उसके लिए होता है। मैं आत्मा हूं। वास्तव में व्याकरण से देखा जाए तो आत्मा का मतलब मैं होता है। सोचना जरा, आत्महत्या, आत्मकथा, आत्मचिंतन, आत्मश्लाघा, आत्मनिंदा, आत्म प्रशंसा, ये कितने वो आत्मकथा लिखते हैं ना लेखक लोग। गांधी जी की आत्मकथा, तो उनको त्रिकाली ध्रुव लिखा गया, उसमें छठवीं गाथा लिखी क्या? तो आत्मकथा में क्या लिखा? अपने बारे में लिखा। तो वो अपने को गांधी जी मानते थे। तो अंग्रेजी में कैपिटल I का जो अर्थ होता है, संस्कृत में आत्मा शब्द का वही अर्थ होता है। सुनिए ये बात कभी पहले, राजेश जी ने तो बहुत सुनी है। और समय सार की 308 से 311 की टीका में पुद्गल के लिए भी आत्मक शब्द का प्रयोग, अजीवोपि तावत क्रमशः आत्म परिणामयी उत्पद्यमानो अजीव एव। उसमें से लिखा जीव अपने परिणामों से उत्पन्न होता हुआ जीव ही है, और अजीव भी अपने परिणाम, आत्म परिणाम माने अपने परिणाम। तो यहां पे जो आत्माश्रित का मतलब है वो त्रिकाली ध्रुव आत्मा के आश्रित वाली बात नहीं है। किसी भी वस्तु का उसके स्वरूप से वर्णन करना, उसका नाम है आत्माश्रित। देखो ये शरीर पुद्गल है, ये कौन सा कथन हुआ? आत्माश्रित। शरीर का आत्मा, आत्मा माने मैं, मैं माने वह जिसके बारे में बात चल रही है। तो शरीर जड़ है, शरीर पुद्गल है, ये शरीर का स्वाश्रित का, स्वाश्रित भी बोलते, आत्माश्रित बोलो चाहे स्वाश्रित बोलो। रागादि भाव दुख रूप हैं, आश्रव हैं, विकार हैं, ये उनका आत्माश्रित कथन हुआ। यानी वस्तु को उसके स्वरूप से जानना, कहना, इसका नाम है आत्माश्रित। और अन्य रूप से बताना शरीर है तो बेचारा जड़, और हम बोले पंचेंद्री जीव। शरीर को अपन क्या बोलते हैं? पंचेंद्री जीव। ख्याल में जीव को भी पंचेंद्री कहते। तो इंद्रियां जीव में होती कि शरीर में होती? शरीर में होती ना। लेकिन जो हाथी जीव है, घोड़ा जीव है, हम सब पंचेंद्री जीव हैं। तो पांच इंद्रियों वाले शरीर को भी जैसे घी अंदर रखा हो तो मिट्टी के घड़े को घी का कह देते हैं, ऐसे शरीर को जीव कहना। ये कौन सा कथन हुआ? स्वाश्रित के पराश्रित। ये पराश्रित व्यवहार हो गया। जहां जहां दूसरे का सहारा लिया तो वो वहां व्यवहार में खड़ा हो जाता हमारे ज्ञान में। जैसे कि किसी का घर स्टेट बैंक के सामने है, अब उसने कहा हमारा पता में लिखा जाता है स्टेट बैंक के सामने, हाई स्कूल के सामने, ऐसा लिख देते हैं कि नहीं? अब वो स्कूल कभी जाते ही नहीं है, स्कूल तो छोड़े बीस साल हो गए, कोई मतलब नहीं। तो अभी पहचान करने के लिए तो हाई स्कूल के सामने ये लिखना पर्याप्त है, जबकि उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। ऐसा चलता कि नहीं दुनिया में ऐसा व्यवहार है? ऐसे ये शरीर के संयोग में आत्मा है तो बेचारे शरीर को भी जीव कहने का व्यवहार और आत्मा को पंचेंद्री कहने का व्यवहार, ये है ये खेल निश्चय व्यवहार का। तो स्वाश्रितो निश्चय पराश्रितो व्यवहार। समझ में आई ना बात? हमने तो नए रहस्य में चार्ट बना के ये सब बताया। पराश्रित यानी उस वस्तु के अलावा अन्य वस्तुओं की तरफ से कथन करना। इस संदर्भ में मैं प्रायः एक बहुत समझ लो मार्मिक सत्य बताना चाहता हूं। देखो बड़ी मजे की बात, छह द्रव्य है ना, छह, जीव पुद्गल धर्म धर्म आकाश काल। ये धर्म धर्म आकाश काल द्रव्य से भी स्वाश्रित हैं, पर्याय में भी स्वाश्रित हैं। कभी अशुद्धता नहीं, विकार नहीं, अचल रहते हैं, वे भी त्रिकाली ध्रुव हैं। भले ज्ञायक भाव नहीं है लेकिन त्रिकाली ध्रुव हैं, अचल रहते हैं, गति नहीं करते हैं। चारों कौन कौन? धर्मास्ति, अधर्मास्ति, आकाश और काल। यानी वे द्रव्य से, गुण से, पर्याय से पूर्ण शुद्ध, पूर्ण स्वाधीन, निरपेक्ष ऐसे द्रव्य हैं, है कि नहीं? अब कोई उनकी परिभाषा बताए, शर्त यह है कि जीव और पुद्गल का नाम मत लेना। कुछ समझ में आई थोड़ी बहुत बात है? आप धर्म धर्मास्तिकाय किसे कहते हैं, परिभाषा बोलो, जी पुद्गल को चलन सहाई, धर्म द्रव्य आन रूपी तिष्ठत होय अधर्म सहाई। जिन बेन मूर्ति निरूपी, जीव और पुद्गलों को गमन करने में सहायक होता है, निमित्त होता है, उसे धर्मास्तिकाय कहते हैं। तो धर्मास्तिकाय तो स्वतंत्र है, परिभाषा में पराधीनता है, ये पराश्रित निरूपण। क्या बोला? वे बेचारे स्वरूप से तो स्वाश्रित हैं, लेकिन परिभाषा उनकी चार द्रव्यों की परिभाषा बिना जीव और पुद्गल के नहीं कही जा सकती। आकाश में सकल द्रव्य को वास जास में सो आकाश पिछानो। तो सम, सम बाकी के सब द्रव्यों को रहने को स्थान देता है, तो सब द्रव्यों की जरूरत पड़ी कि नहीं आकाश को समझने के लिए? नियत वर्तना निस्दिन सो व्यवहार काल पर मानो। निश्चय से तो वर्तना और जीव और पुद्गलों के धर्माधर्म के परिणमन में निमित्त होवे, उसका नाम काल द्रव्य। कहने का आश्रय यह है, आशय कि चार द्रव्य स्वतंत्र हैं लेकिन परिभाषा पराधीन। अच्छा, अब जीव और पुद्गल को देखें। जीव कैसा है? अपन जीव है ना, तो अपन अनादिकाल से कैसे हैं? स्वभाव से भले स्वतंत्र हैं, लेकिन पर्याय में क्या है? पराधीन है। नहीं तो ये ऐसे सड़े गले शरीर में जहां भूख लगती है, प्यास लगती है, अशुचि शरीर है, नौ द्वार बहे घिनकारी, काय को रहते? ऐसा लिखा है। आप तो परीक्षा एक ग्रंथ है विद्यानंद स्वामी का, उसकी शुरुआत यहीं से है कि ये जीव पराधीन है। उन्होंने कहा क्यों हीन स्थान में क्यों रहता है? ऐसे लोग बात कहते हैं बंबई में बड़ी तकलीफ है, बहुत भाग दौड़, तो काय को रहते? देवलाली आ जाओ। अरे क्या करें साहब, पैसा कमाने के लिए रहना पड़ता है, तो हो गई पराधीनता। समझ में आया ना? है? <coughs> तो जीव पराधीन है वर्तमान अवस्था में, लेकिन उसकी परिभाषा दोनों तरह से, स्वाश्रित भी है और पराश्रित भी है। चेतन को है उपयोग रूप, बिन मूरत चिन्ह मूरत अनूप। चैतन्य लक्षण, उपयोग लक्षण, ज्ञान दर्शन स्वभावी, ऐसा बोलना जीव के लिए तो ये क्या हुआ? स्वाश्रित है कि पराश्रित? ये स्वाश्रित है, क्योंकि चेतना कोई बाहर की चीज नहीं है। जैसे अग्नि को अपन कहते हैं अग्नि उष्ण है, तो ये अग्नि का स्वाश्रित निरूपण हुआ। और जो ईंधन को जलाए उसे अग्नि कहते हैं, ये क्या हुआ? ये ईंधन की बात आ गई ना, ये पराश्रित हुआ। ऐसे जो चैतन्य लक्षण वाला है, ज्ञान स्वभावी है, उसका नाम है जीव। तो ये क्या हुआ? स्वाश्रितो आत्माश्रितो, ये हुआ निश्चय नय का कथन।
और पराश्रित में तो बहुत हैं हैं? तन उपजत अपनी उपज जान, ये तो मिथ्यात का वर्णन है। लेकिन जितने ये जीव समास, एक इंद्री, दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री, पंचेंद्री, संगी, असंगी, गुण स्थान वाला, मार्गणा स्थान, गति, इंद्री, काय, योग, वेद, कषाय, ज्ञान, दर्शन, संयम, लेस्या, भव्य, सम्यक, ये सब क्या है? ये पराश्रित निरूपण। गुण स्थानों से, मार्गणा स्थानों से, जीव समास से जीव की पहचान करना, वो स्टेट बैंक के सामने मेरा घर है ऐसा बताना, ये पराश्रित निरूपण हुआ। अब घर का स्टेट बैंक से तो कोई लेना देना है नहीं, कोई गिरवी वहां थोड़ी रखा है कि उनसे कर्जा लेके खरीदा हुए। घर स्वतंत्र है, बैंक स्वतंत्र है, लेकिन एड्रेस बताने के लिए कहना पड़ता है। ऐसे जीव स्वतंत्र है, शरीर स्वतंत्र है, लेकिन एड्रेस बताने के लिए कहना पड़ता है कि पंचेंद्रीय जीव, मनुष्य जीव, ये पराश्रित निरूपण। इसे शास्त्रीय भाषा में कौन सा नय बोलेंगे? ये व्यवहार नय का कथन है। बात समझ में आई? आत्माश्रितो निश्चय, पराश्रितो व्यवहार है। वस्तु का उसके स्वरूप से वर्णन करना वो निश्चय, और अन्य रूप से उसका पहचान करना परद्रव्यों से, ये उसका व्यवहार। तो इस तरह एक परिभाषा तो कल बताई थी, जो भेद और उपचार करता है उसे व्यवहार कहते हैं, तो निश्चय ने उसका निषेध करता है। और यहाँ पे स्वाश्रित कथन करे सो निश्चय और पराश्रित कथन करे सो व्यवहार। अभी मोक्ष मार्ग प्रकाशक में बहुत सुंदर उसके पॉइंट हैं, उनकी चर्चा अपन कल करेंगे। अभी का समय हो गया और यहाँ आगे कक्षाएं चलनी हैं, इसलिए मैं यहीं विराम लेता हूँ।